हेलो प्रेंट्स आप देखरें निवरा पार्शाल अजूकेशन और जो हमारा मॉडर्न हिस्ट्री का टॉपिक चल रहा था उसमें मैंने पार्ट 6 जो है 5 तक अभी तक डाल चुका है 6 तक और वो सारी इंग्लिश में थे ठीक है लेकिन अब जो है मैं किसमें करने वाली हिंद तो आपकी जो रहेगी वह रहेगा जो है 7 पार्ट ठीक है लेकिन इसके साथ सथ इसमें क्या कर सकते हैं अगर इंग्लिश वाले बच्चे देखना चाहे तो वह भी देख सकते क्योंकि यह कोश्यस डिफ्रेंट रहने वाले है तो आज की वीडियो शुरू करते हैं बट वी सब्सक्राइब फ़ीडियो शुरू करते हैं पहला कोश्चन है संसाथ में भारत सरकार अधिमयम कब पारित किया गया तो यह पारित किया गया था है 1858 में क्ली हो गया है नेक्स्कोंशन क्या है ढायती राष्ट कॉंग्रिस मतला इंडियन नेशनल कॉंग्रिस जो थी वह 1896 का अमिर्ष इट में से किसके लिए विध्यात है इंडिया नेशनल का टाम पे जो अमिर्था इachति जाना ने उड़कल कि एतिनीयाम पास किया गया है। और यह है बंकिम चंद्र चेटर जी के उपन्यास आनंदपट का अंच था ठीक है तो इनको कहा जाता है इनके बारे में थोड़ा सा जानेंगे जो सर चार्ल मेटकॉफ थे वो 20 मार्च 1835 से यहां पर लेकर देती मैं 20 मार्च कबसे 1835 से लेकर चार मार्च जो है 1936 तक के बीच में जो है भारत की गवर्नर जल रहे और उन्होंने ही जो है प्रेस को पूर्ण सवतंतरता दी ठीक है तो अब यह समझ में आगे आपको तो यह नेक्स कोशन देखते हैं कोशन नमबर 4 क्या कह रहा है देखिए समुत्री वैपार के संद जो है बेसीकली पूर्थगालिओ के तुरूष जो है शुरू के गई थी इसके यह रिवह में थोड़ा सा जानेंगे त्या आपके पास करतज व्यवस्ता थी वह क्या थी आपके लिए पुर्टगालियों ने एक लाइसेंस जारी किया था व्यापार के लिए यह उससे डिलेटिट थी नेक्स देख लेतें नेक्स आपके पास एक कुश्चिन देख लेतें सुरेंद्रनाथ पेनरजी के बारे में निमलिकित में से कौन सा कथन सही नहीं है तो इसका अंसर है आपके पास उन्होंने आनंद मोहन बोस के साथ मिलकर साधारन ब्रह्मो समाज का स्थापना के यह सही नहीं है बाकी यह जो तीन उपर के जो आपने स्टेटमेंट दिये हुए हैं वो सारे सही है नेक्स देख लेतें नेक्स कोशन आपके पास है कोशन नमबर 6 कोशन नमबर 6 में क्या है स्टन्तरपा आंदोलन के दोरान रवेंदर नाट टेगोर ने नाइट हुड की उपादी किस खटना के विरोध में वापस कर दी थी याद रखिएगा ये थी जलिया वाला बाग हत्याकार इसके जो है अगेंस्ट में उन्होंने क्या किया था उनको जो उपादी मिली थी उन्होंने उसको बैक कर दिया था ठीक है जलिया वाला बाग के बारे में तो सब को भी पता होगा तो नेक्स कोशन देखते हैं नेक्स कोशन जो आपके पास है कोशन नमबर 7 कोशन नमबर 7 में क्या कहा गया है मुस्लमानों के लिए अलग मतदान मतदाता दल के लिए किस कॉंग्रिस अदिवेशन को जाना जाता है ठीक है तो अब इसके बारे में भी जानेंगे थोड़ा सा लेकिन इसका आंसर जो होगा वो होगा लखनो अधिवेशन 1916 देखिए जो 1916 में जो लखनो अधिवेशन हुआ में मुसल्मानों के लिए क्या है अलग मद्दान दल की ववस्ता की गई थी ठीक है और इसमें जो है नरम दर गरम दर जो कॉंग्रिस के थे वो दोनों ही आये थी इसमें ठीक है नेक्स देख लेते नेक्स इसके बाद आपके आपके पास है निमलेखित में से किस राज़िय ने अंग्रेशों को मुक्ति व्यापार के लिए सुनहरा परमान जारी किया तो यह आपके पास था Golconda ठीक है कौन सा था Golconda इसके बार में समझेंगे थोड़ा सा याद रखना है 1632 में जो है अंग्रेजों अंग्रेजों को जो है Golconda के साथ मुक्त व्यपार करने का प्राप्त हुआता और इसके लिए उनको क्या करता से 500 प्रतिवर्श प्रतिवर्श मतलब जैसे कि यूरली उनको क्या करना पड़ता था पे करना पड़ता था तो यह आपके पास था आप कोश्चन नम्बर 10 देखे जो है आंगल मराथा यूथ मतलब ऑप्शन आपका भी ठीक है तो यह आपका जो है इससे रिलेटिड थी इसके बार में थोड़ा सा जानेंगे कि जो आपके पास फर्स्ट अंगलो मराथा यूथ के बाद जो है 17 में 1782 में जो है सलभाई की संदी हुई थी और इसमें मतलब सिगनेचर किये गए थे ठीक है क्लियर हो गया तो यह था आपके पास तो आपके पास अगर यह वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज इसे लाइक करना ना भूले और जितना हो से कि आपके फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि जो है अपकमिंग वीडियो मैं आपके लिए अच्छी सची लेके आ सको and thank you to all